हेलो फ्रेंड्स, अक्सर आप जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आपको Professional Resume की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके लिए आप cyber cafe जाते हो, उसमें 50-100 रुपये या 150 रुपये पे करने पड़ते हैं resume create करने के लिए। उसमें भी आपको काफ़ी समय लग जाता है। लेकिन आज मैं आपको ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जो 5 मिनट के अंदर आपका resume create करके दे देगी और आपको इसमें MS Word की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको PC laptop की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसको फ़ोन पे भी बना सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में जाना है, वहाँ सर्च बार पे टाइप करना है resumemaker.online। आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आपको सबसे ऊपर वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है। आप अपने फ़ोन पे भी यूज़ करोगे तब भी आपके वेबसाइट का ऐसा इंटरफेस आएगा फ़ोन और लैपटॉप दोनों में। उसके बाद हम डिज़ाइन my resume में जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से आपका रिज्यूम आ जाएगा। आप इसमें सबसे ऊपर कलर चूज़ कर सकते हो, कौन सा आप कलर चूज़ करना चाहते हो। ऑरेंज चाह रहे हो तो ऑरेंज ले सकते हो, मुझे रेड ही अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आप अपनी फ़ोटो डाल सकते हो। ये हमने फ़ोटो डाल दी। यहाँ पर आप अपना नाम टाइप करोगे, जैसे मैंने अपना नाम टाइप कर दिया है राकेश कुमार। यहाँ पे आप प्रोफेशनल स्पेशलिटी, मतलब प्रोफेशनल में आप कौन सा वर्क करते हो। जैसे मैं IT के सॉफ्टवेयर डेवलपर हूँ तो मैं सॉफ्टवेयर डेवलपर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पे हम अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे। मैं अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसके बाद हम नेशनैलिटी में डाल देंगे, इंडियन डाल देते हैं हम। उसके नीचे हम एड्रेस टाइप कर देते हैं। आप पिन कोड पूरा डालना है, मैं तो अब ऐसे ही आपको टाइप करके दिखा रहा हूँ किस तरह का एड्रेस डालना है आपको। उसके बाद हम अब अपनी ईमेल आईडी टाइप कर देंगे। नीचे आ जाएंगे, हम अपना फ़ोन नंबर भी टाइप कर देते हैं। ये देखिए, अब उसके बाद हम आ जाते हैं सिलेक्शन पे, ठीक है। उसके बाद हम प्रोफाइल ऑब्जेक्टिव में क्लिक कर देंगे, मैरिटल स्टेटस पे भी क्लिक कर देंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे हम प्रोफाइल ऑब्जेक्टिव में यहाँ पे टाइप कर देंगे हम। मैरिटल स्टेटस में आप सिंगल हो या अनमैरिड हो वो टाइप कर देना है। काफ़ी हद तक रिज्यूम तैयार हो चुका है। उसके बाद हम आ जाएंगे प्रोफेशनल एक्सपीरियंस में। जैसे मैं IT professional software developer हूँ तो पोजीशन में सॉफ्टवेयर डेवलपर में डाल देता हूँ।
एम्प्लॉयर, आप कौन सी कंपनी में एम्प्लॉयर हो, नीचे आप डाल देना। यहाँ आपको फ्रॉम डेट से टिल डेट डालनी है, आप कब से कब तक यहाँ जॉब कर रहे हो। उसके बाद आपका और एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आपको ऐड बटन पे क्लिक कर देना है। आप आ जाते हैं एजुकेशन पे, डिग्री स्कूल पे टाइप कर देता हूँ। जो आपकी एजुकेशन है मैंने 10th CBSE से कर रखी है तो मैं CBSE type कर देता हूँ। फिर यहाँ ऐड बटन पे जाएंगे, उसके बाद फिर 12th डाल देंगे CB, फिर ऐड बटन पे जाएंगे आप, फिर डिग्री पे जाएंगे, मैंने BCA from IGNOU डाल देते हैं। प्लस बटन पे क्लिक करोगे, फिर डिग्री पे डाल दोगे, फिर उसके बाद डाल देंगे BTech, अगर आपके पास डिग्री है तो वो डाल देंगे, ठीक है, BTech IPU। अब यहाँ पे लिखा होगा फ्रॉम टू टिल डेट, मतलब कब से कब तक आपकी कंप्लीट हुई है, यहाँ पे आपको डेट डालना है और आपका स्कूल का नाम भी डाल सकते हो। देखिए सब में आपको डेट डालनी होगी, कब से कब तक आपकी कंप्लीट हुई है ज्वाइनिंग और कब से आपकी कोर्स कंप्लीट हुआ है, ठीक है। ये आपका रिज्यूम यहाँ तक कुछ हद तक तैयार हो चुका है। आप फिर सिलेक्शन पर जाएंगे, मैन स्किल दो लाइन है, लिस्ट 1 लिस्ट 2। मैं लिस्ट 1 पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पे हम इंग्लिश टाइप करेंगे। हम यहाँ टाइप कर दें इंग्लिश, इंग्लिश स्पीकिंग 100% या रीडिंग, आप पढ़ने में कैसे हो उसमें 100% डाल सकते हो। अब यहाँ सिलेक्शन में हम दोबारा जाएंगे, लिस्ट 2 में जाएंगे और यहाँ हम दूसरी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं, हिंदी टाइप कर देंगे। आप कितनी हिंदी कितनी स्पीकिंग ये है, रीडिंग कैसी अच्छी आती है आपकी, वो आपको यहाँ 100% कर देना है। फिर आप सिलेक्शन पे दोबारा जाएंगे, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री स्किल इसको आप डाल सकते हो तो डाल सकते हो, जो आपने काम करा उसकी नॉलेज कितनी है। उसके बाद फिर सिलेक्शन एडिशनल इन्फॉर्मेशन में जाएंगे, लिस्ट 1 पे क्लिक करेंगे। ये देखिए अब एडिशनल भी आ गया है। अब जैसे आपने अलग से कोई कोर्स कर रखा है वो इसमें भी डाल सकते हो आप। जैसे मैंने IT के अलावा मैंने हार्डवेयर भी कर रखा है तो मैं हार्डवेयर डाल देता हूँ। आइटम में क्या हार्डवेयर में आता है हमें, मैं डाल देता हूँ इसमें हार्डवेयर में रिपेयरिंग आती है मुझे, रिपेयरिंग टाइप कर देंगे हम यहाँ पर।
उसके बाद फिर सिलेक्शन में जाएंगे हम, लिस्ट 2 में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे नेट, इसके अलावा मुझे नेटवर्किंग भी आती है, अलग से मैंने नेटवर्किंग भी कर रखा है। आपने जो कोर्स कर रखा है आप वो डाल सकते हो। मैंने आपको बस समझाया किस तरह से आपको क्या क्या यहाँ पे फिल करना है। ये देखिए, आप अपने फ़ोन या लैपटॉप में भी करोगे तो सेम आएगा। नेटवर्किंग में आपको क्या आता है, इंटरनेट, ठीक है। यहाँ पे प्लस का दबा सकते हो। और ये देखिए हमारा रिज्यूम काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। साइज़ में डाउनलोड PDF file में कर देना है। प्रीव्यू देखना चाहते हो तो आप प्रीव्यू में क्लिक कर सकते हो। अब मैं प्रीव्यू में क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए हमारा प्रीव्यू इस तरह से रिज्यूम तैयार हो चुका है। अब हम डाउनलोड PDF file पे क्लिक करेंगे। ये देखिए हमारी PDF file download हो चुकी है cv की। आप अर्जेंट रिज्यूम अपने फ़ोन पे ऐसे बना सकते हो, साइबर कैफ़े में जाके इसको प्रिंट निकलवा सकते हो। आप किसी कंपनी में भेजना चाहते हो ये PDF file किसी मेल के थ्रू अपने किसी कंपनी में भेज सकते हो। जी तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।